Welcome to cooking with Moneza. आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ मिक्स वेजिटेबल की एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी। इसमें जो है मैंने सब्जियों को रॉ फॉर्म में रखा है, ज़्यादा नहीं पकाया है, इसी वजह से आपको इसका टेक्सचर बहुत ही नेचुरल दिख रहा है। ये बहुत ही कम मसालों से तैयार करता एक बहुत ही फुल ऑफ न्यूट्रिशन डाइट है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़ायक़े में ये बहुत ही टेस्टी बनती है। इस स्टाइल से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलते हैं अपने इंग्रेडिएंट्स की तरफ।
फूल गोभी या कॉलीफ्लावर मैंने लिया आधा किलो, आलू मैंने लिया है एक पाव 250 ग्राम, टमाटर मैंने लिया है एक पाव 250 ग्राम, गाजर मैंने ली है हाफ कप 120 ग्राम, मटर भी 120 ग्राम है या हाफ कप। एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च ली है, इसको मैंने क्यूब की तरह कट कर लिया है मोटा सा। अच्छा, हरी मिर्चें हैं 12 से 15 अदद, आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने ली है, इसको ऑमलेट की तरह कट कर लिया है। गार्लिक पेस्ट है हाफ टेबल स्पून, क्रश किया हुआ अदरक है हाफ टेबल स्पून। मसालों में आप देख लें, सफ़ेद ज़ीरा है 1 टीस्पून, रेड चिली फ्लेक्स है 1 टीस्पून, नमक है 1.5 टीस्पून और एज़ पर your test हल्दी है 1 टीस्पून, पिसा हुआ गरम मसाला है 1 टीस्पून, कलौंजी गुड 3 पिंच है, अजवाइन है ये 3 पिंच है, इसको मैंने हाथ में थोड़ा सा क्रश कर लिया था। इसके अलावा 1/4 कप ऑयल लिया है मैंने।
एक पैन के अंदर 1/4 कप ऑयल ऐड कर दिया है, फ्लेम हाई कर दी है और साथ ही इसके अंदर मैं फाइन चॉप अनियन ऐड कर रही हूँ। इसमें अनियन को ब्राउन नहीं करना है, बस लाइट पिंक कलर देना है। अब मैंने इसमें सफ़ेद ज़ीरा ऐड कर दिया है। 1 से 2 मिनट के लिए अनियन को सौते कर लिया है। अब इसके अंदर मैं टमाटोज़ ऐड कर रही हूँ। साथ ही इसमें लहसुन पेस्ट ऐड कर दूँगी। अदरक को मैंने रफ चॉप कर लिया है। नमक एज़ पर your test, हल्दी पाउडर, रेड चिली फ्लेक्स। अच्छा, इन सब चीज़ों को ऐड कर कर जो है इसे मिक्स कर लिया और अब इसको कवर करके 3 से 4 मिनट के लिए टमाटर के सॉफ्ट होने तक मैं पकाऊंगी।
टोमेटोज़ अब सॉफ्ट हो चुके हैं। स्पून वर्टिकल करके हम इसको मैश करेंगे।
ताकि तमाम टमाटर सॉफ्ट हो जाएं, यकजा हो जाएं। जी, अब इसके बाद मैं इसके अंदर आलू ऐड कर दूंगी। आलू मैंने छोटे साइज़ के कट किए हैं। अच्छा, आलू डालने के बाद तकरीबन 1 से 2 मिनट इसको जो है मसाले के अंदर हम फ्राई करेंगे। इसके बाद मैं इसमें 4 to 5 table spoon पानी ऐड कर रही हूँ। आलू को तकरीबन मैं 75% अभी कुक करूँगी, कंप्लीट डन नहीं करेंगे, ढककर पकाऊंगी।
आलू तकरीबन 75% डन हो चुके हैं। ये देखें, ये फुल डन नहीं है। अब हम इसके अंदर कॉलीफ्लावर यानी फूल गोभी ऐड कर रहे हैं। मैं इसके अंदर इसके पत्ते भी ऐड कर रही हूँ। अच्छा, इसका साइज़ जो है हमें थोड़ा बड़ा रखना है। ये देखिए, इतने बड़े साइज़ का आप रखिएगा। ज़्यादा छोटा अगर हम साइज़ करेंगे इसका तो ये पकते पकते ये होता है कि ये बिल्कुल इसकी डीप शेप हो जाती है और फिर जो सब्ज़ी की जो ब्यूटी है, डिश की असल जो ब्यूटी है, ख़त्म हो जाती है। Now I am adding carrots. अच्छा, साथ ही मैं इसमें ग्रीन चिलीज़ भी ऐड कर दूंगी। मैं इसको कट नहीं कर रही हूँ, साबुत डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसको साबुत भी कट करके भी डाल सकते हैं। अच्छा, अब मैं इसमें अजवाइन और कलौंजी ऐड कर दूंगी, इससे और अच्छा अरोमा क्रिएट होता है vegetables में। अब इसको एक गुड मिक्स करेंगे। अच्छा, मिक्स करने के बाद मैं इसको कवर करके मीडियम टू लो फ्लेम पर 3 to 4 minutes के लिए जस्ट पकाऊंगी।
आफ्टर 4 मिनट्स ये देखिएगा हमारी कॉलीफ्लावर थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। अच्छा, इसके बाद मैं इसके अंदर 50% कुक और फ्रोज़न मटर ऐड कर रही हूँ। इसको हम मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसके अंदर गरम मसाला ऐड कर रही हूँ सबसे लास्ट में। गरम मसाला ऐड करने के बाद give it a good mix, ताकि गरम मसाला सब जगहों पर पहुंच जाए अच्छी तरीके से। अब इसको कवर करके मज़ीद 2 से 3 मिनट और पकाएंगे। जी, अब मैं इसके अंदर कैप्सिकम ऐड कर दूंगी। कैप्सिकम मैंने क्यूब कट किया है और कैप्सिकम डाल के सिर्फ इसको जस्ट 1 और 2 मिनट्स हमें कवर करके कुक करना है और ज़्यादा नहीं कुक करेंगे हम। अब इसके बाद ये देखिए मैंने इसका कवर इसका हटा दिया है और फ्लेम को मैंने इस टाइम हाई कर दिया है। और सब्जियों के अंदर जो भी पानी है मैं उसको ड्राई कर लूँगी।
हाई फ्लेम पर हम तकरीबन 2 मिनट इसको और कुक करेंगे और जितना भी इसके अंदर पानी है ड्राई कर लेंगे। टेस्टी मिक्स वेजिटेबल तैयार है। देखें किस कदर नेचुरल कलर्स वेजिटेबल के इसमें नज़र आ रहे हैं आपको। सब्जियों को ज़्यादा पकाने से इसकी न्यूट्रिशन वैल्यूज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। आप इसको बिल्कुल stir fry अंदाज से इस तरीके से ज़रूर पकाइएगा और फिर मुझे अपने कमेंट से आगाह कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ ये recipe आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर अभी तक आपने नहीं किया है। नेक्स्ट recipe तक के लिए टेक केयर।